नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है अपने YouTube channel education with Dil Mohammad में। दोस्तों, आप सभी को अवगत है कि आप लोगों का नोटिफिकेशन UP TGT PGT का जो है आ चुका है। तो साथियों, अब जो है हम लोग तैयारी करेंगे जो है डबल एनर्जी के साथ। तो साथियों, आज हम लोग जो है शारीरिक शिक्षा में परीक्षण मापन मूल्यांकन का भाग छः और बताना चाहूँगा कि मैं इससे पहले जो है पांच वीडियो अपलोड कर चुका हूँ परीक्षण मापन एवं मूल्यांकन से। तो साथियों, आप हमारे प्ले लिस्ट में जा कर के उसका अध्ययन कर सकते हैं। और ये भाग छः है परीक्षण मापन एवं मूल्यांकन से। तो साथियों, इसमें जो है बीस क्वेश्चन का हम लोग रिवीजन करेंगे। तो आप लोग जो है इस वीडियो को पूरा देखें और यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन आल पर टिक कर दें ताकि नेक्स्ट आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो आइए साथियों, शुरू करते हैं वीडियो। साथियों, क्वेश्चन है, प्रयोगशाला में परीक्षण का वास्तविक test उसकी किस बात में स्थित है? तो ये है भविष्यवाणी करने की योग्यता और बी है कर्णत्व और सी है पुनरावृत्तता और नियंत्रणीयता। तो साथियों, इसमें राइट आंसर हो जाता है कर्णत्व, यानी बी ऑप्शन इसका राइट है, कर्णत्व। तो साथियों, इसकी व्याख्या है, प्रयोगशाला में परीक्षण का वास्तविक test उसकी कर्णत्व की पुष्टि करती है, यानी प्रयोगशाला में परीक्षण का वास्तविक test कर्णत्व की पुष्टि करती है। प्रयोगशाला एक ऐसी सुविधा कक्ष या स्थान को कहते हैं जो वैज्ञानिक अनुसंधान, प्रयोग, मापन आदि कारण को खोज करना होता है। उसके बाद साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैट स्पाइरोमीटर निम्न में से किसको मापने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो ए ऑप्शन है रक्तदाब और बी है नाड़ी स्पंदन और सी ऑप्शन है वायु धारकता और डी ऑप्शन है ऑक्सीजन ग्रहण। तो साथियों, इसका राइट आंसर सी हो जाता है, वायु धारकता। तो सी ऑप्शन इसका साथियों राइट है, वायु धारकता, यानी बैट स्पायरोमीटर जो है वायु धारकता मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो इसकी व्याख्या साथियों देख लेते हैं। बैट स्पायरोमीटर फेफड़े की वायु धारकता को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। फेफड़ों से कितनी तेजी से वायु बाहर और अंदर आती है और जाती है, इस इसी का परीक्षण करने के लिए बैट स्पायरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। तो साथियों, बैट स्पायरोमीटर का संबंध जो है फेफड़ों से है, इस तरह हम जो है इसको याद रखेंगे। तो उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ज्ञान परीक्षण में एक परीक्षण मद की कसौटी का निर्णय किसके द्वारा कर सकते हैं? साथियों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैं करवा रहा हूं, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। तो ए ऑप्शन है विभेद शक्ति और बी है कठिनाई स्तर और सी है ए और बी दोनों और डी ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो साथियों, इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ए और बी दोनों, यानी विभेद शक्ति और कठिनाई स्तर जो है ज्ञान परीक्षण के एक परीक्षण मद की कसौटी का निर्णय इसके द्वारा कर सकते हैं। तो साथियों इसका सी ऑप्शन जो है राइट है, यानी विभेद शक्ति और कठिनाई स्तर। तो साथियों इसकी व्याख्या भी देख लेते हैं। किसी भी व्यक्ति अथवा खिलाड़ी के ज्ञान शक्ति को जानने के लिए उसका ज्ञान परीक्षण होता है, जिसमें व्यक्ति का खिलाड़ी को ज्ञान परीक्षण में एक परीक्षण मद की कसौटी का निर्णय उसके विभेद शक्ति तथा कठिनाई स्तर को देखते हुए किया जाता है। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन है A A H P E R offer युवा दक्षता परीक्षण क्या मापता है? तो इसमें ए है मोटर दक्षता और बी है मोटर योग्यता और सी है शारीरिक दक्षता और डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो साथियों इसका राइट जो है सी ऑप्शन हो जाएगा, शारीरिक दक्षता जो है A A H P E R जो है शारीरिक दक्षता मापता है। तो सी ऑप्शन हमारा इसका राइट उत्तर हो जाएगा साथियों। उसके बाद अगला है डॉक्टर कैनेथ कपूर किस परीक्षण के प्रतिष्ठादाता हैं? तो ए ऑप्शन है हार्वर्ड स्टेप परीक्षण और बी ऑप्शन है जेसीआर परीक्षण और सी ऑप्शन है 12 मीटर दौड़ भाग परीक्षण और डी ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका साथियों उपरोक्त में से कोई नहीं, इसमें जो है डॉक्टर कैनेथ कपूर का कोई परीक्ष जो है प्रतिष्ठादाता नहीं है। इस जितने भी यदि ऑप्शन दिया हुआ है तो डी ऑप्शन इसका जो है राइट उत्तर हो जाएगा। उसके बाद साथियों इसकी व्याख्या देख लेते हैं। डॉक्टर कैनेथ कपूर ने दिए गए विकल्प में से उपरोक्त में से कोई नहीं परीक्षण के प्रतिष्ठादाता है। डॉक्टर कैनेथ कपूर द्वारा किए गए परीक्षण का प्रतिष्ठादाता प्रतिपादन सॉरी 1982 में 12 मिनट तैराकी परीक्षण, 12 मिनट साइकिलिंग परीक्षण को भी सब मैक्सिमल एरोबिक दक्षता को मापने के लिए किया था। तो इस तरह साथियों हम लोग इसको याद रखेंगे। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, विश्वसनीयता निम्न में से किसके द्वारा स्थापित की जा सकती है? तो ए ऑप्शन है विविक्तार्थ विधि और बी ऑप्शन है फेरलल फॉर्म विधि और सी ऑप्शन है परीक्षण एवं पुनः परीक्षण विधि और डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो साथियों इसका सी ऑप्शन राइट हो जाता है, परीक्षण एवं पुनः परीक्षण विधि। तो सी ऑप्शन जो है इसका राइट है।
उसके बाद साथियों इसकी व्याख्या देख लेते हैं। किसी भी परीक्षण की विश्वसनीयता की जांच करने के लिए हम परीक्षण की जांच करते हैं कि किए गए परीक्षण का प्रभाव स्तर क्या है। यही कार्य हम दो से तीन बार परीक्षण करते हैं और देखते हैं क्या प-, सभी परीक्षण का तुलनात्मक परिणाम औसत का रूप क्या है और उसकी विश्वसनीयता की जांच करते हैं। इसलिए साथियों परीक्षण एवं पुनः परीक्षण विधि जो है इसका राइट आंसर हो जाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है साथियों, हार्वर्ड स्टेप परीक्षण किसने निर्मित किया था? तो हार्वर्ड स्टेप परीक्षण ए ऑप्शन है हार्वर्ड और बी है थॉमस क्यूरेटन और सी है लुसेन ब्रोहा और डी है सार्जेंट। तो इसका साथियों राइट आंसर हो जाता है हार्वर्ड स्टेप परीक्षण के निर्माता लुसेन ब्रोहा है, तो इसलिए इसका सी ऑप्शन राइट है। इसकी व्याख्या देख लेते हैं साथियों। यह परीक्षण लुसेन ब्रोहा ने 1943 ईस्वी में, तो साथियों अगर सन पूछता है तो आप 1943 ईस्वी जो है याद रखेंगे, हाँ। और उसके बाद जो है 1943 ईस्वी में सर्कुलेटरी रिस्पिरेटरी इंडूरेंस मापने के लिए बनाया गया है, तो इसको भी याद रखेंगे साथियों, जिसमें फिजिकल इफिशिएंटी इंडेक्स का सूत्र लगता है। इसमें ब-, 20 इंच ऊंची बेंच, बेंच पुरुषों के लिए तथा 18 इंच ऊंची बेंच महिलाओं के लिए प्रयोग की जाती है। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जोड़ के गति क्षेत्र को मापने के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला यंत्र क्या है? तो इसमें साथियों ए है कैलीपर और बी है गोनियोमीटर और सी है डायनेमोमीटर और डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो साथियों जोड़ की गति क्षेत्र को मापने के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला यंत्र जो होता है वो होता है गोनियोमीटर। तो इस तरह जो है हम इसको याद रखेंगे, गोनियोमीटर। बी ऑप्शन इसका राइट है। तो साथियों इसकी व्याख्या भी देख लेते हैं हम लोग। व्याख्या है, गोनियोमीटर एक उपकरण है जो या तो एक कोण का उपाय करता है या किसी वस्तु को एक सटीक कोणीय स्थिति में घुमाता है। यह दो ग्रीक शब्द से बना है गोनियोमीटर। पहला गीनिया जिसका अर्थ कोण और मेट्रान से जिसका अर्थ उपाय से बनता है। गोनियोमीटर का प्रतिपादन एस्ट्रोबेल लैब से, सॉरी एस्ट्रोलैब है 1538 में जेम्मा क्रिसियम ने किया था। तो ये भी याद रखेंगे साथियों, 1538 में जेम्मा क्रिसियम ने किया था इसको। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट है सर्जेंट जंप क्या मापता है? तो इसका साथियों ए ऑप्शन है पैर की विस्फोटक शक्ति, और बी है कंधे की विस्फोटक शक्ति, और सी है फुर्तीलापन, और डी ऑप्शन है लचीलापन। तो साथियों इसका ए ऑप्शन जो है राइट हो जाएगा, पैर की विस्फोटक शक्ति जो है सर्जेंट जंप मापता है। तो इसकी भी व्याख्या देख लेते हैं साथियों। सार्जेंट परीक्षण सन 1880, तो साथियों ये याद रखेंगे सन हम, क्योंकि ये भी पूछ सकता है कि सर्जेंट जंप क्या मापता है, ये इसका परीक्षण कब हुआ था। तो ये 1880 में डॉक्टर डी ए सर्जेंट ने वैज्ञानिक आधार पर अध्ययन करने करके एक शक्ति परीक्षण का निर्माण किया था। उसी के अंतर्गत सार्जेंट ने जंप परीक्षण में से खिलाड़ी के पैर की विस्फोटक शक्ति को मापने की विधि को भी तैयार किया था। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ब्रैडी वॉलीबॉल परीक्षण के घटक हैं। तो इसमें पूछ रहा है ब्रैडी वॉलीबॉल के परीक्षण के घटक, तो बॉलिंग और सर्विस, और सर्विस बॉलिंग, बॉलिंग सर्विस और स्मैकिंग, स्मैशिंग। तो साथियों इसका राइट आंसर हो जाता है बॉलिंग, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट है। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है, सोशियोग्राम द्वारा किसका नाता दर्शाया जाता है? सोशियोग्राम द्वारा किसका नाता दर्शाया जाता है? ए है बड़ी संस्था के कर्मचारियों का, बी है सामाजिक समूह के सदस्यों का, सी है किसी संस्था का पढ़ाई स्तर, और डी है शोधकर्ता द्वारा महसूस कठिनाई। तो साथियों इसका राइट आंसर हो जाता है सामाजिक समूह के सदस्यों का सोशियोग्राम द्वारा नाता दर्शाया जाता है। तो इसका बी ऑप्शन जो है साथियों राइट है, सामाजिक समूह के सदस्यों का। तो इसकी भी व्याख्या है साथियों, इसको देख लेते हैं। सोशियोग्राम द्वारा सामाजिक समूह के सदस्यों का अध्ययन करता है। सोशियो यानी साथियों सोशियो से सामाजिक याद रखेंगे हम, याद करने का ट्रिक है सोशियो सामाजिक समूह के सदस्य, तो इस तरह याद रख सकते हैं। तो एक सामाजिक स्थान को खोजने के लिए उपयोग किया जाने वाला टार्च या उपकरण है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है साथियों, क्रॉस वेबर परीक्षण मापता है। तो ये है मोटर योग्यता, बी है मोटर दक्षता और सी है न्यूनतम मांसपेशीय क्षमता और डी ऑप्शन है शारीरिक दक्षता। तो इसका साथियों न्यूनतम मांसपेशीय क्षमता, क्रॉस वेबर परीक्षण न्यूनतम मांसपेशीय क्षमता, तो इसको याद रखने का ट्रिक है क्रॉस वेबर न्यूनतम मांसपेशीय क्षमता, तो इस तरह हम इसको याद रख सकते हैं। तो इसका सी ऑप्शन हमारा राइट है, तो सी राइट है। तो इसकी भी व्याख्या है साथियों, क्रॉस वेबर परीक्षण न्यूनतम मांसपेशीय क्षमता को मापता है। यह परीक्षण 18 वर्ष की व्यक्तिगत रुचि के आधार पर डॉक्टर हैंस, ये भी याद रखने वाली चीज है साथियों, डॉक्टर हैंस क्राउन, तो इसको हम याद रखेंगे डॉक्टर हैंस क्राउन का संबंध क्रॉस वेबर परीक्षण से है, ने इस परीक्षण का निर्माण किया था। यानी क्रॉस वेबर परीक्षण से संबंध या क्रॉस वेबर परीक्षण का निर्माण किसने किया, तो डॉक्टर हैंस क्राउन ने क्रॉस वेबर परीक्षण का निर्माण किया था या उससे संबंध है, ने इस परीक्षण का निर्माण किया था। हैंस ने पिछले परीक्षणों की कमियों को ध्यान में रखकर इस परीक्षण में यह प्रयास किया था कि उन सब कमियों को समाप्त करके न्यूनतम मांसपेशीय क्षमता का mapan किया जाए। इससे पहले क्राउस एवं हिर-, हिरचलैड, क्राउस एंड हिरचलैड ने चौवालीस अंठावन अमेरिका के स्कूल के बच्चों पर एक छह मदों का मांसपेशीय ताकत परीक्षण का आयोजन किया था। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है, हेमस्ट्रिंग और पीठ की लोच के द्वारा मापी जाती है। हेमस्ट्रिंग और पीठ की लोच के द्वारा मापी जाती है। तो ए है बैठना या पहुंचना परीक्षण और बी है बास स्टिक, स्टिक परीक्षण और सी ऑप्शन है बूमरैंग परीक्षण और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका साथियों हेमस्ट्रिंग जो है बैठना व पहुंचना परीक्षण, तो ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है। तो साथियों इसकी व्याख्या भी देख लेते हैं। हेमस्ट्रिंग ग्रुप की मांसपेशी तथा पीठ की मांसपेशी की लोच फ्लेक्सिबिलिटी के लिए दंड बैठक डेड लिफ्ट्स क्रंचेस, हाइपर एक्सटेंशन आदि व्यायाम करने से लोच को विकसित किया जा सकता है। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञान mapan के लिए परीक्षण मदों में, सॉरी, ज्ञान mapan के लिए परीक्षण मदों के अतिसामान्य प्रकार हैं। तो ए ऑप्शन है पूर्ण करना, और बी है विधित विकल्प, और सी है सही गलत, और डी है उपरोक्त सभी। तो साथियों ज्ञान mapan के परीक्षण मदों की अतिसामान्य जो है उपरोक्त सभी है, पूर्ण करना, विधित विविध विकल्प और सही गलत उपरोक्त, यानी इसका डी ऑप्शन हमारा जो है राइट है, उपरोक्त सभी। तो इसकी व्याख्या है साथियों, ज्ञान mapan के लिए परीक्षण मदों में अति सामान्य प्रकार पूर्ण करना, सही गलत और विधित विकल्प के द्वारा ज्ञान का mapan किया जाता है। ज्ञान का mapan प्रश्नों के सही उत्तर तथा गलत उत्तर भेद का उत्तर का भेद कर ज्ञान mapan किया जा सकता है तथा विभिन्न विकल्प विकल्प की ज्ञान का परीक्षण उत्तरोत्तर किया जा सकता है। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा परीक्षण कार्डियोवैस्कुलर सहनशीलता का परीक्षण नहीं है? तो ए ऑप्शन है टटल पल्स रेशियो परीक्षण, और बी है फिलिप्स जेसीआर परीक्षण, और सी है हार्वर्ड हार्वर्ड स्टेप परीक्षण, और डी ऑप्शन है रन वॉक परीक्षण। तो इसका साथियों राइट आंसर हो जाता है फिलिप्स जेसीआर परीक्षण कार्डियोवैस्कुलर सहनशीलता परीक्षण में नहीं है, तो इसका बी ऑप्शन है। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा केस स्टडी में प्रयुक्त नहीं होता है? ए है अवलोकन, और बी है माप, और सी है साक्षात्कार, और डी ऑप्शन है व्यक्तित्व सूची। तो साथियों इसका राइट आंसर हो जाता है माप। तो इसकी केस स्टडी में माप का प्रयोग नहीं किया जाता है। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मांसपेशियों की ताकत का परीक्षण नहीं है? तो मांसपेशियों के ताकत का परीक्षण नहीं है पूछ रहा है, तो क्रॉस वेबर परीक्षण मांसपेशियों का ताकत का परीक्षण है। उसके बाद रोजर परीक्षण, ये भी मांसपेशियों का ताकत परीक्षण है। उसके बाद साथियों दिया है फिलिप्स जेसीआर परीक्षण, तो ये मांसपेशियों का ताकत का परीक्षण नहीं है, इसलिए जो है सी ऑप्शन इसका राइट है।
तो इसकी व्याख्या है, किसी परीक्षण के लिए निर्धारित प्रक्रिया परीक्षण विधि कहलाती है। यही परीक्षण के लिए सुविचारित परीक्षण विधि का उपयोग करना बहुत आवश्यक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है साथियों, शरीर का घनत्व मापने के लिए किस पद्धति का उपयोग किया जाता है? तो शरीर का घनत्व मापने के लिए किस पद्धति का उपयोग किया जाता है? तो ए विकल्प है इलेक्ट्रोमायोग्राफी और बी है बी एम आई और सी है हाइड्रोस्टेटिक्स भार लेना और डी ऑप्शन है ई सी जी। तो इसका साथियों बी एम आई हो जाता है इसका राइट आंसर। तो इसकी व्याख्या है B M I body mass index. B M I का मतलब होता है बॉडी मास इंडेक्स, शरीर की वसा या घनत्व मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। यह लड़कों एवं लड़कियों को अलग-अलग मानक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, शारीरिक शिक्षा की कक्षा में विषय सामग्री पेश करने के लिए सही अनुक्रम का चयन करें। तो ए ऑप्शन है सुधार प्रदर्शन मूल्यांकन अभ्यास, बी है प्रदर्शन सुधार अभ्यास मूल्यांकन और सी है अभ्यास सुधार मूल्यांकन प्रदर्शन और डी है प्रदर्शन अभ्यास सुधार और मूल्यांकन। तो इसमें साथियों सही क्रम में कौन सा है इसे हमें जानना है। तो इसका डी ऑप्शन होता है सबसे पहले प्रदर्शन, उसके बाद अभ्यास, उसके बाद सुधार, उसके बाद मूल्यांकन। तो यानी इसका डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा साथियों। प्रदर्शन अभ्यास सुधार मूल्यांकन शारीरिक शिक्षा में कक्षा विषय सामग्री पेश करने का सही अनुक्रम का चयन है। तो इसकी व्याख्या देख लेते हैं साथियों, प्रदर्शन अभ्यास सुधार और मूल्यांकन। उसके बाद साथियों आखिरी क्वेश्चन है, परीक्षण के समय उल्टी आने के एहसास का कारण। तो ए ऑप्शन है लैक्टिक, लैक्टिक एसिड का संग्रह होना और बी है एड्रेनालिन और सी है अधिक ऑक्सीजन ग्रहण और डी है कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसका साथियों परीक्षण के समय उल्टी आने का एहसास का कारण जो होता है लैक्टिक एसिड का संग्रहण होना, यानी लैक्टिक एसिड जो है ज़्यादा संग्रहण हो जाता है, इकट्ठा हो जाता है, तो इसलिए उल्टी आने का कारण बन जाता है। तो इसमें जो है परीक्षण के दौरान ड्यूरिंग ट्रेनिंग जब खिलाड़ी के मांसपेशियों में थकावट के कारण लैक्टिक, लैक्टिक एसिड का संग्रहण होने के कारण उल्टी आने का एहसास होता है। तो ये साथियों कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जिसको मैंने आप लोगों के समझ जो है रिवीजन करवाया। तो साथियों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा और पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करें और लाइक करें। और साथियों चैनल पे यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। इसी के साथ साथियों जय हिंद, जय भारत।